हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Awadh study IQ में। तो फ्रेंड्स, हम देख रहे हैं SSC GD के लिए हिंदी का practice set. ये आज हमारा तेरहवें नंबर का practice set है। तो चलिए हम अपनी क्लास शुरू करते हैं बहुत शानदार तरीके से, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रेम का मूल्य मापा नहीं जा सकता, रेखांकित भाग को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, प्रेम का मूल्य आंका नहीं जा सकता। इस तरह से हमारा जो है सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, एकांत का समानार्थी शब्द क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, शून्य। अगला क्वेश्चन है, इंद्र का समानार्थी शब्द क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, वासव। अगला क्वेश्चन है हमारा, सुलभ का विलोम शब्द क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, दुर्लभ। इस तरह से हमारा बी वाला ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, बैलों के कंधों पर डैश पड़ा है, रिक्त स्थान पर उपयुक्त विकल्प का चयन करें। इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, जुआ। बैलों के कंधों पर जुआ पड़ा था। अगला क्वेश्चन हमारा, मैं भूखा हूँ और मुझे बहुत तेज प्यास भी लगा है, कोई त्रुटि नहीं, दिए गए वाक्यांश का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि नहीं है। कोई त्रुटि है, अगर कोई त्रुटि नहीं है तो इसमें कोई त्रुटि नहीं चुनना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यहाँ होना चाहिए था प्यास भी लगी है। इस तरह से हमारे जो है सी ऑप्शन में और सी वाले भाग में त्रुटि है। अगला क्वेश्चन है हमारा, आधे से अधिक लोगों की मिलकर राय वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, बहुमत। अगला क्वेश्चन है, नियमित अभ्यास मूर्ख को भी चतुर बना देती है, कोई त्रुटि नहीं, दिए गए वाक्यांश का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए डी, इसमें कोई त्रुटि नहीं है। अगला क्वेश्चन हमारा, उसकी शंका का डैश तुम ही कर सकते हो, रिक्त स्थान पर उपयुक्त विकल्प का चयन करना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, उसकी शंका का समाधान तुम ही कर सकते हो। इस तरह से हमारा सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पति पत्नी के झगड़े का हेतु क्या हो सकता है? कोई त्रुटि नहीं, दिए गए वाक्यांश का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि नहीं है, जिसमें कोई त्रुटि है। तो इसमें बताना है कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, बी वाले भाग में हमारा त्रुटि है। झगड़े का हेतु नहीं होगा, झगड़े का कारण का पति पत्नी के झगड़े का कारण। इस तरह से हमारे जो है सी ऑप्शन के बी भाग में त्रुटि हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, अंगीकार का विलोम शब्द क्या होगा? इसमें बताना है अंगीकार का विलोम शब्द क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, बहिष्कार। अगला क्वेश्चन है, आफत सिर पर लेना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? इसमें बताना है आफत सिर पर लेना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, झगड़ा मोल लेना। अगला क्वेश्चन है हमारा, कई सौ वर्षों तक भारत के डैश पराधीनता की बेड़ियाँ पड़ी रही, रिक्त स्थान पर उपयुक्त विकल्प का चयन करना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, पैरों में। कई वर्षों तक भारत के पैरों में पराधीनता की बेड़ियाँ पड़ी रही। इस तरह से हमारा सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। वह प्रतिदिनों ऐसा ही करता आया। रेखांकित वाक्य को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, वह प्रतिदिन ऐसा ही करता आया। इस तरह से हमारा बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। इसमें बताना है कौन सी वर्तनी राइट है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यथाशक्ति, ये हमारा राइट है। अगला क्वेश्चन है, जिसके पा, पार देखा जा सके, यहाँ पे होगा पार। वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, पारदर्शी। अगला क्वेश्चन हमारा, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। इसे बताना है कौन सी वर्तनी सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number D, sorry option number B, पुत्र वधु। अगला क्वेश्चन है, जिसे बुलाया ना गया हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, अनाहूत। पानी फेर देना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? इसमें बताना है पानी फेर देना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, जवाब ना देना। अगला क्वेश्चन है, सुमन को अपने रूप पर गौरव है। रेखांकित शब्द को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तो इसमें बताना है गौरव के स्थान पर क्या आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, सुमन को अपने रूप पर गर्व है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी क्लास ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में, और हाँ, आप इसमें कितना क्वेश्चन करेक्ट कर पा रहे हैं ये भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अपने अगले practice set में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।